प्रियविद्यार्थियों, DSS Online कप्षा में आपका स्वागत है। मैं आपकी हिंदी अध्यापिका सर्ता सिंग एक बार फिर आप लोगों को हिंदी बसंत भाग एक के पार्ट नौ टिकट अल्बम के बारे में बताऊंगी। टिकट अल्बम के लेखक सुंद्रा रामा स्वामी जी है। जैसा कि हम लोगों ने पिछले वीडियो में टिकट अल्बम के लेखक सुंद्रा रामा अब राजप्पा को कोई नहीं पूछता। आज कल सब के सब नाग्राजन को गेरे रहते 03. नागराजन घमंडी हो गया है राजप्पा सारे लड़कों में कहता फिरता पर लड़के भला कहां उसकी बातों पर ध्यान देते नागराजन के मामा जी ने सिंगापूर से एक अलबम भिजवाया था वो लड़कों को दिखाया करता सुबा पहली घंटी के बजने तक सभी लड़के नागराजन को घेर कर अलबम देखा करते आधी छुटी के वक्त भी उसके आसपास लड़कों का जमघट लगा रहता कई लोग टोलियों में उसके घर तक हो आए नागराजन सांती पुर्वक सभी को अपना अलबम दिखाता पर किसी को हाथ नहीं लगाने देता अलबम को गोध में रख लेता और एक एक पन्ना पलड़ता लड़के बस देख कर खुस होते तो यहां जमघट जमघट का आर्थ होता है बेटा भीट तो टिकट अलबम सुंद्रा रामा स्वामी जीदवार अलिखित एक स्रेश्ट कहानी है इस कहानी में उन्होंने बच्चों के मन में एक दूसरे के प्रती उठे इर्षया तता पस्चताप के भाव बहुती अच्छे ढंक से दर्साये हैं और तो बहुत ही अच्छे ढंक से बताया है कि बच्चे एक दूसरे के प्रति जो उनको इर्ष्या होती है जो उनके अंदर पश्चताप का भाव भी उड़ता है तो उसके बारे में उन्होंने बताया है तो इसमें एक राजप्पा और एक नाग राजन है दोनों के पास अलबम के बारे में बताया है तो जो नाग राजन है तो उसके मामा सिंगापूर आते हैं तो उन्होंने सिंगापूर से नाग राजन के लिए एक अलबम भेजवाया था तो वो क्या करता वो लड़कों को दिखाया करता रहता था तो जो लड़के थे वो नाग राजन को हम खाता फिरता था कि नागराजन घमंडी हो गया है जब से उसके मामा जी ने उसको सिंगापूर से अलबम भेजा है तब से वो घमंडी हो गया है लेकिन लड़के उसके बातों पर ध्यान नहीं देते वो सिर्फ नागराजन के अलबम को देखते रहते जब तक सुबह की पहली लगा लेते थे उसके अलबम को देखने के लिए कुछ बच्चे टोलिया बना कर कुछ बच्चे आपस में टोलिया बना कर उसके घर तक चले जाते थे उस अलबम को देखने के लिए तो नागराजन सांती पुर्वकसा भी को अपना अलबम दिखाता लेकिन किसी को हाथ नहीं लगाने देता, वो क्या करता अपने गोद में अलबम को रखता और एक एक पन्ना को पलड़ता रहता जिसे लड़के देखकर खुस होते और तो और कप्छा की लड़कियां भी उस अलबम को देखने के लिए उस्सुक थे, पार्वती लड़कियों की अगवा बने और अलबम मांगने आई लड़कियों में वही तेज तरार मानी जाती थे नागराजन ने कवर चड़ा कर अलबम उसे दिया साम तक लड़कियां अलबम देखती रहें फिर उसे वापस कर दिया तो यहाँ पे दिया है बेटा अगुवा, अगुवा का अर्थ होता है मुखिया, तेज तरार, तेज तरार का अर्थ होता है चालाग लड़के तो उसके अलबम को देखते ही थे लेकिन जो उसकी क्लास की लड़कियां थी वो भी उस एल्बम को देखने के लिए उनके अंदर भी रूची उत्पन हुई जिग्यासा उत्पन हुई वो भी उस एल्बम को देखना चाहती थी तो लड़कियों में एक लड़की थी पारवती जो उन लड़कियों की मुख्या बनी और वही नागराजन से एलबम मांगने गई क्योंकि वही सबसे लड़कियों में तेज तरार यानि चलाक मानी जाती थी तो नागराजन ने क्या किया, अपने अलबम पर कबर चड़ाया और उसे दे दिया, साम तक लड़कियों ने उसे देखा और फिर नागराजन को वापस कर दिया अब राजप्पा के अलबम को कोई पूछने वाला नहीं था, वाकई उसकी सान अब घट गई थे राजप्पा के अल्बम की लड़कों में काफी तारिफ रही थे मधुमक्खी की तरह उसने एके करके टिकट जमा किये थे उसे तो बस एक ही धुन सवार थे सुबह आठ वजे वो घर से निकल पड़ता टिकट जमा करने वाले सारे लड़कों के चकर लगाता दो आश्टेलिया के टिकटों के बदले एक फिनलैंड का टिकट लेता दो पाकिस्तान के बदले एक रूस का बस साम जैसे ही घर लड़ता बसता कोने में पटक कर अम्मा से चबेना लेकर निकर की जेव में भर लेता और खड़े-कड़े काफी पीकर निकल जाता चार, मिलदूर अपने दोस्त के घर से कानाडा के टिकट लेने पगड़न्डियों से होकर भागा चबेना, चबेना का अर्थ होता है बटा भुना हुआ अनाज, जैसे चना को जो भुन दिया जाता है दूसे ही चबेना, पगड़न्डियों पकडंडियों का आर्थ होता है वेटा पतला रास्ता जिस पे सिर्फ हम पैदल ही जा सकते हैं तो अब राजप्पा के अल्बम को कोई पूछने वाला नहीं था जब से नागराजन का अल्बम आ गया उसके मामा ने जब से नागराजन को सिंगापुर से अल्बम भेज दिया तो उसके आगे राजप्पा के अल्बम को कोई नहीं पूछता था जिससे उसकी सान क्या हो गए थी अब घट गए थी पहले बच्चों के बिच लड़कों के बिच उसके अल्बम की बहुत तारीफ होती थी मदमक्खी की तरह उसने एके करके टिकट जमा किये थे जैसे मदमक्खियां एके करके अपना छत्ता लगाती हैं उसी परकार राजप्पा ने भी एके करके टिकट जमा किये थे उसे बस इसी की लगन थे कि कहीं से भी मैं टिकट ले आँ और इस अल्बम में लगा दूँ जब सुबा के आठ बसते थे तो वो अपने घर से निकल पड़ता था वो टिकट जमा करने के लिए उसे वो कहना में बच्चों के पास गुमता रहता था उनके चकर काटता रहता था कि किसके पास कौन सा टिकट है और मैं उसे कैसे ले लूँ तो जब किसी के पास पता चलता था कि उसके पास फिनलैंड का टिकट है मेरे पास नहीं है तो वो उन्हें लालस देता था कहता था मैं तुमें दो तो आस्टेलिया का टिकट दे रहा, तुम मुझे क्या करो, फिनलैंड का टिकट दे दो, और वो किसी के पास रूस का टिकट होता था, तो वो क्या करता था, उन्हें दो पाकिस्तान का टिकट देता था, और उनसे रूस का टिकट ले लेता था, बस जब साम होता था, जब स्क राकेट में रख लेता था और वहीं खड़े-खड़े क्या करता था कॉफी पी लेता था और चार किलोमीटर पैदल ही वो कानाडा क्या टिकट लेने के लिए अपने दोस्त के घर भागता चला जाता था उसकूल भर में उसका अलबम सबसे बड़ा था सरपंच के लड़के ने उसके अलबम को 25 रुपए में खरिदना चाहा था पर राजपपा नहीं माना घमंडी कहीं का राजपपा बड़बडाया था फिर उसने तीखा जबाब दिया था तुम्हारे घर में जो प्यारी बच्ची है न उसे दे दो मैं तुम्हें 30 रुपए में देऊंगा सारे लड़के ठाहा का मार कर हस पड़े तु यहां दिया वेटा तीखा तीखा का अर्थ होता है कड़वा ठाहा का अर्था जोर जोर से तु जब उसकूल भर में जब तक नाग राजपपा का अलबम नहीं आया था तो सबसे बड़ राजपपा का अलबम था एक बार सरपंच के लड़के ने उस अलबम को 25 रुपए में खरिदना चाहा था उसने राजपपा से का कि तुम मुझे अपना अलबम दे दो मैं इसका तुम्हें 25 रुपए दूँगा राजपपा नहीं माना और कहा घमंडी कहीं का राजपपा उसके बाद बहुत धीरे धीरे बोलता गया बढ़बलाते गया फिर उसने तीखा जबाब दिया अर्था कड़वा जबाब दिया कि तुम्हारे घर में जो वो प्यारी बच्ची है न मैं उसका तुम्हें 30 रुपए दे रहा हूं तुम मुझे वो दे दो जब सारे बच्च से करने लगे हैं सब कहते हैं राजप्पा का अल्बम फिसडी है फिसडी का आर्थ होता है बेटा पीछे रहने वाला लेकिन अब क्या हुआ है जब से नाग राज़न का अल्बम आ गया है तो सब उसकी अलबं की बात नहीं करते है अब तो इन दूनों में तुलना कर ले न पर राजप्पा ने नागराजन के अलबम को देखने की इच्छा कभी नहीं प्रकट की लेकिन जब दूसरे लड़के उसे देख रहे होते हैं तो वह नीची आँखों से देख लेता सचमच नागराजन का अलबम बेहत प्यारा था पर राजप्पा के पास जितने टिकर थे उतने नागराजन के अलबम में नहीं थे पर खुद उसका अलबम ही कितना प्यारा था उसे छू लेना ही कोई बड़ी बात थे इस तरह का अल्बम यहां थोड़ी मिलेगा यहां प्रकट कार्थ होता है बेटा जाहिर राजपा ने कभी नागराजन का अल्बम देखने के लिए इच्छा जाहिर नहीं की वो कभी नहीं कहा कि मैं भी नागराजन का अल्बम देखना चाहता हूँ लेकिन जब दूसरे बच् पाने टिकट किये थे नागराजन के अलबम में उतना टिकट नहीं था लेकिन उसका अलबम क्या था बहुत ही प्यारा था उसे छू लेना ही कोई बड़ी बात है क्योंकि इस तरह का अलबम यहां नहीं मिलेगा अलबम के पहले प्रिष्ट पर मोती जैसे अच्छरों में उसके मामा ने लिख भेजा था ए एम नागराजन इस अलबम को चुराने वाला बेसरम है उपर लिखे नाम को कभी देखा है यह अलबम मेरा है जब तक घास हरी है और कमललाल सूरज जब तक पूर्व से उगे और पस्चिम में छिपे उस अनंत काल तक के लिए यह अलबम मेरा है रहेगा लड़कों ने इसे अपने अलबम में उतार लिया लड़कियों ने जट कापियों और किताब वो में टिप लिया तो उसके मामा जी ने जब उस अलबम को नागराजन के पास भेजा था तो पहले ही प्रिष्ट पे खुब सुन्दर मोती जैसे अच्छरों में लिख भेजा था कि A.M. नागराजन सबसे पहले नागराजन का नाम और लिखा था बहुती सुन्दर एक वाकी लिखा था इस अलबम को चुराने वाला बेसरम है उपर लिखे नाम को कभी देखा है यहाँ अलबम मेरा है जब तक घास हरा है जब तक कमल लाल है जब तक सूर्य पूरब से न भाक्यों को देखा तो क्या किया तुरंत अपने अलबम में उतार लिया अलबकियों ने भी जट से अपने कापी और किताबों में लिख लिया तो यह था टिकेट अलबम की कहानी आज हम इतना ही पढ़ेंगे अगले वीडियो में हम इसके आगे के भाक को पढ़ेंगे और उसकी ब्याख्या करेंगे उमीद है आप लोगों को सब समझ में आया होगा धन्यवाद